जो है दुबारत से परिक्षा करा दी जाएगी लेकिन किस तरह से परिक्षा होगी क्या आगे रूप रेखा होगी ये जानकारी अभी तक सामने नहीं आईए और इसलिए जिस तरह से मैंने आपको कहा था कि तमाम रिपोर्टर्स अलग-अलग जिले से हमाई साथ जुड़ें क्या मेरट में भी आख्रोश अभियर्तियों में देखने के रिए मिल रहा है? लेकिन परिक्षा रद होने के बाद उनमें गुस्ता है दो पालियों में परिक्षा होनी की पूरे मेरट की अगर बात की जाये तो यहाँ जगा-जगा जाम की सिती है चुकि एक्जाम समय से पहले छूट गया चुकि उसको पूरी परीके से सगित कर दिया गया और पूरे म इसी महीने पे अक्तराय जाएगा चलिए ठीक है मनवर शाद आपके नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम हो रही है एक बार अपने नेटवर्क चेकर लीजे तब तक लोकेश में आपके पास साना चाहिए जिस तरह से लिए के मनवर भी बता रहे हैं के मेरट में तो जाम जै अगर बुलंड शैर की बात कीज़ा तो बुलंड शैर में भी हालात कैसे हैं? परिक्सार को सवाइब तो फातरों में चहिना कि छोड़ा वात्रों तोड़ा रोज जाना थिसके पात, उनको रीजन बताया गया है क्थि क्यों परिक्सार को सवागे जाना है ? वाट्टेप गुरूप में लगा पादिये तर्षा नहीं हो रहीं है कि बुलेंचेर और मत्राम और गाज़बाद वाट्टेप गुरूप में पेपर लीग किया गया है लेकिन अपनी हाला कि अद्धिकारियों की बात करें तो एसी कोई इसकी सामने नहीं आई है कि बिल्कुल लोकेश और अगर किसी इस देखे पूरे मामले में अब तक जिससारा से मनवर ने अपडेट दिया कि 27 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है क्या बुलेंचेर से भी किसी की अब तक गिरफ्तारी हुई है कि देखे जैसी हमने बात की पूरे मामले में जिस देखे भी जो हैं घर्चा कि जो कार रेवाई है उपको भी की जाएगी चलिए ठीक है रोकेशा बने रही है मनोवर आपके पास आउंगी मैं जिस तरह से देखिए अभी आपने बताया के मेरट में आक्रोश भी देखने के लिए मिल रहा है भी अरोप लगा रहे हैं कि सरकार की मेरी भगत की वज़ा से पेपर लीक हुआ है तो किस तरह की और जानकारी है भी हर्तियों की तरफ से वो क्या रहे हैं उनकी प्रतिक्रियाएं क्या है आखिर इस पूरे पेपर रद करने को लेकर पारूल परिक्षा इस वक्त माना जा रहा है रद कर दी गई है और इस परिक्षाओ को इसी महिने में कराया जाएगा लेकिन है अब बश्ची मुतर प्रदेश की नहीं उपी की बात कर ली जाए तो प्रेंका गांधी से लेकर तमाम विपक्षी पार्टियां योगी स्तरका पर हमलावार हो चुके हैं चुकि पहले ही रोजगार को लेकर जो तमाम लोग के सड़कों पर थे युवा थे अल्ला बोल के हुए थे लेकिन एक मोका था जो परिक्षा होनी थी और लोगों को रोजगार मिलने की संभावना थी लेकिन उसको एक बार फिर से श्थागित कर दिया गया है ऐसे में जाहिर तोर पर पष्ची मुत्तर प्रदेश की अगर पुरे प्रदेश में चुनाओ होना है यूपी का विदानसपा का चुनाओ है लेकिन उससे पहले ही भूमी का बनना शुरू हो गया है विपक्ष को बैठे बिढ़ा एक नोका मिल गया है प्रेंक सब्सक्राइब प्रदेश को थी और तमाम जो परिशा केंद्र से वहां पर सिस्टीवी कैमरे लगवाए गए थे जिससे की आसानी से इंको पकड़ा जा सके और वही हुआ अभी 27 लोग माना जा रहा है हिरासत में हैं तीन लोग पश्री उत्रपरदेश के शामली से हैं ऐसे में इस सिंडिगेट के किसने नेटवर्क हैं और इनकी जड़े कहा तक मजबूत हैं कहा तक इनकी जड़े पहुँची हैं अभी पारूलिय देखने वाली बात होगी बिल्कुल मनोवर लोकेश देखे जिस सरा से मनोवर लगातार जानकारी दे रहे हैं कि इससे पहले भी परिक्षाएं जो हैं बोर रद हो गई थी और क्यूंकि पेपल लीक हुआ था लेकिन देखे इस बार एक एहम बात ये थी कि लगातार सरकार के तरफ से ये कहा जा रहा था कि लाइफ सीसी टीवी सर्विलाइंस के अंडर में परिक्षाएं कराई जाएंगी उसके बावजूद भी क्यों इतनी बड़ी चूक हो जाती हो ये कोई पहली बात पहली बार नहीं है कि इस तरह के पेपल लीक हुए हो सरकार देखे भले ही ये कह रही है अब योगी आ बार चैनलेंजर सरकार के लिए कि इस तर्फा बरतने के बाद भी परिक्षा लीक हो गई अगली जो फारीक है वो अभी सुनिश्चित नहीं की गई है कि अगला इंतर्जाम होना है वो होंगे ये आगे देखने वाली बात होगी बिलकुल लोकेश और देखे अभी अगर बुलंद शेयर की बात की जाए तो क्या वहां पर अब सब कुछ शानत है क्योंकि जिस साथ से आपने बताया वहां पर अभी सिती कुछ वैसी बिगड़ी हुई नजर नहीं आई थी लेकिन क्या वहां पर भी अड़तियों में आक्रोश था क्योंकि परिक्षा रद अगर बुलंद शेयर की जिसके बाद ये परिक्षा रदी गई लेकिन ये तहीना के जो पविश्य है जिन परिक्षार्थियों ने तयारी की थी उनको ध्यान में रखते हुए इस परिक्षा को सगित किया गया है क्योंकि ये तहीना के उनके साथ खल होता है जी ठीक है लोकेश और मनववरा बने रहेगा हमाई साथ और दानिश भी हमाई साथ लखनव से जुड़ चुके हैं अगर लखनव की बात की जाए तो लखनव में क्या हालात हैं क्या अख्रोश अभी अर्थियों में देखने के लिए मिल रहा है वहाँ पर पर बच्चों ने जो जिस तरीके से अभ्यारती थे उनने तैयारियां कर रखी थी और अचानक यह सूचना आती है कि यूपीटीडी की परिच्छा की पेपर लिग हुआ उससे परिच्छा कैंसिल हो गए तो मामले में सब्सक्राइब अभी जांच कर रहे हैं स्ट्रोश च चलती है उसके बाद मामला थंडे बश्क्राइब लेंगे तो क्या इस तरीके की घटना या इस तरीके की जो पेपर लिग की जो आए दिन घटना होती है आए दिन की सुचना आती इस पर लगाम कैसे लगेगी तो कि अक्सर देखा गया है बिल्कुल दानिश देके ये तो कह दिया गया है कि फीस दुबारा नहीं लेंगे लेकिन जो मेहनत इन अभियर्टियों ने की ती जो समय इनोंने परिक्षा की मेहनत करने के लिए दिया था वो समय वापिस नहीं आ पाएगा फिर से इनके लिए और कितने अभियर्टी आपका कहना बिल्कुल सही है और यह सभी जानते हैं कि यह पहला को मामला नहीं है चाहिए वो सालवर गैंगो चाहिए वो परिच्छा के नम पर पास दाने का खेलो चाहिए वो रेलवे का खेलो अब आप ही हाली में देखा होगा कि डॉक्ट्टों की MBBS फर्जी दॉक्टर सभी तरीके के परियास के जाते हैं वो सिक्षा निते में बदलाव करते हैं सेमेस्टर सेमेस्टर बढ़ाते हैं अगर इन चीजों पर लगाम की भी लगवाती है क्योंकि यह घटना है सिंडिकेट में होती है और ज्यादा बिल्कुल चैलेंज तो है क्योंकि देखे सरकार लगातार यह दावा करती थी कि हम नकल नहीं होने देंगे परिक्षा में और इस वार लाइव सी सर्विलाइंस के अंदर में परिक्षा होने वाली ती दावा किया जा रहा था कि कोई भी गड़वड़ी होगी तो तुरंट पकड़ लिया लेकिन गड़वड़ी तो परिक्षा शुरू होने से पहले इतना बड़ा मामला सामने आ गया कि पेपर लीक हो गया बिल्कुल देखें मैं वही को एना चाह रहा हूं कि उस्तर प्रदेश सरकार हो या सेंटरल गवर्मेंट हो करेंगे हम बहुत से प्रियास करने लेकिन जाएं वारे वार्देट ऑल्यव स्मय में इस तरकार कर थे सब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं अगर कोई सूची लागू की है तो उनको इस चीज को देखना पड़ेगा कि सॉलवर गैंग जो है और जो तरीके जो मुस्तिक्षा माफिया जो रहे कर चिला रहे हैं यह कहां तक पहले हुए हैं यह कौन कोण सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं अब यूपी सरकार की तरह से फैसल लिया गया कि अभियरती जो है एडमिर कारट दिएक कर सरकारी बसों से फरी में घठ जा सकते हैं दिएक जिन अभियरती की मैं बेकार हुगाई जिनका पैसा बेकार हुगए सरकार कही नहां कही यह लॉली पॉप ही देती वही नज़र आ रही है को क्या इससे अभियरती शान तो पाएंगे लेकिन इससे होगा क्या जो उन्होंने तैयारी की एक्जान देने की अपना एक्जान मन बनागर घर से मिखले से कि आज हमारा एक्जान है देखे मैं आपको यह बताने भी जाओंगा कि सरकार जो है लगातारी दावे करती है कि हम विकास की ओर बढ़ रहे हैं विकास की ओर से सरकार बढ़ रहे हैं लेकिन रोजगार की ओर सरकार कैसे बढ़ेगी यदि इस तरह से जो परिक्षाव में जो है वो लीक होती रहेंगी और जो भषिस्ते है देश का जाने के लिए तो लगातार हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं कि किस तरह से पूरे उत् हाला कि किस लाग से जादा अभ्यरतियों को ये बड़ा जटका लगा है परिक्षा रद कर दी गई टीटी की और ऐसे में पेपर पहले ही लीक हो गया कहीना कहीं सरकार के लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है पांच तस्वीर एक बाप फिर से आपको दिखा रहे हैं बु इस पेपर लीक का मास्टर माइंड कौन है और किस तरह से ये ग्यांग सक्रियता किस तरह से ग्यांग काम करता है अभी तक ये जानकारी जुटाने की कोशिश लगातार की जा रही है तो ऐसे में लगातार आपको बता रहे हैं कि आज उत्तरप्रदेश में यूपी की टीटी की परिक्षा होनी थी लेकिन कहीं न कहीं अभी अर्थियों को बहुत बड़ा जटका तो है ही क्योंकि 21,00,000 से ज्यादा भी अर्थिस पेपर में आज बैठने वाले थे अगर 2020 की बात कर ली जाए तो 2020 में कोरोना की वज़ा से पहले ही पेपर कैंसल कर दिया गया था व्रद कर दिया गया था क्योंकि मामले जिस तरह से कोरोना के बढ़ रहते हैं उसकी वज़े से लेकिन इस बार एक बार फिर से पेपर व्रद होना ये बहुत बड़ा जटका भी यर्ति के अंदर होती है या नहीं होती फिलाल के लिए बस इतना ही आप देखते रहें निउस वोल इंटिया